Welcome back. आज के इस वीडियो में हम लोग IGNOU के BCA के Assignment 2021-22 MCS-011 Problem Solving and Programming के क्वेश्चन नंबर 6 को डिस्कस करने वाले हैं, जो आपसे क्या कह रहा है, write an interactive C program which illustrate the following concept. 10 marks का है और देखिए बहुत ही आसान है। तो पहला आपको काम क्या करना है, ऐसा फंक्शन डिफाइन करना है जो कोई भी आर्गुमेंट ना लेता हो और ना ही कोई वैल्यू रिटर्न करता हो। ठीक है, तो function with no arguments and no return value. और सेकंड पार्ट क्या बोल रहा है कि फंक्शन विद आर्गुमेंट्स, यानी कि यहाँ पर फंक्शन आर्गुमेंट लेता हो लेकिन कोई वैल्यू रिटर्न ना करता हो, एंड नो रिटर्न वैल्यू। ठीक है, और थर्ड पार्ट में क्या कह रहा है कि फंक्शन आर्गुमेंट भी लेता हो और वैल्यू भी रिटर्न करता हो। ठीक है, तो इस पर आपको तीन फंक्शन बनाने हैं। ठीक है, अच्छा, तो चलिए इसका प्रोग्राम लिखते हैं। तो चलिए पहले हम लोग इसके फंक्शन डिफाइन कर लेते हैं, फिर मेन फंक्शन डिफाइन कर लेंगे। ठीक है, अच्छा, तो जो पहला फंक्शन है वो हमें बनाना है विद नो आर्गुमेंट। तो सपोज हमने ए बी सी नाम का फंक्शन ले लिया, ठीक है, और ये फंक्शन कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा है, तो इसके आगे हमने वॉइड ए बी सी लिख दिया। ठीक है, और ये कोई भी आर्गुमेंट नहीं ले रहा है तो इसलिए ब्लैंक छोड़ दिया। और यहाँ पर सिंपल सा स्टेटमेंट दे दिया, सपोज printf same message दे दिया, function with no arguments and no return value, backslash n लगा दिया। ये हमने मैसेज में दे दिया, सिंपल सा काम। ठीक है, तो यानी हमने क्या करा, एक एबीसी नाम का फंक्शन बनाया जिसमें कोई भी आर्गुमेंट नहीं पास किया और रिटर्न टाइप उसका वॉइड कर दिया, क्योंकि हमसे बोला गया था कि कोई भी आर्गुमेंट ना एक्सेप्ट करता हो और ना ही कोई वैल्यू रिटर्न करता हो। ठीक है, तो हमने सिंपल सा मैसेज एक दे दिया प्रिंटफ में, वही जो इसमें कंडीशन दी गई थी। ठीक है, अच्छा, तो ये तो एक फंक्शन हो गया। अब बढ़ते अपने दूसरे पार्ट पर। ठीक है, तो इसमें क्या करा है कि फंक्शन आर्गुमेंट लेता हो, तो अब हमें क्या करना है, आर्गुमेंट तो लेता हो लेकिन वैल्यू रिटर्न ना करता हो, तो यानी कि हमने यहाँ पर वॉइड, ठीक है, और हमने मान ली यहाँ पर एक्स वाई जेड कर दिया। ठीक है, लेकिन आर्गुमेंट लेता हो, सपोज हमने यहाँ पर इंट ए कर लिया। ठीक है, अच्छा, फिर हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं कि प्रिंट करा ले रहे हैं फंक्शन विद आर्गुमेंट, ठीक है। आप चाहें तो एक से ज़्यादा आर्गुमेंट पास कर दें, क्योंकि आर्गुमेंट्स की बात कर रहा है तो इंट ए इंट बी कर लीजिए, ठीक है। फंक्शन विद आर्गुमेंट्स कर लीजिए and no return value, backslash N कर लीजिए, ये कर लीजिए, ठीक है। और आप एक काम और कर सकते हैं, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा वेरिएबल सी ले लीजिए, ठीक है। ए और बी की वैल्यू तो आ ही रही होगी, c is equals to A plus B करा लीजिए या कुछ भी ऑपरेशन परफॉर्म करा लीजिए, है ना। फिर यहाँ पर सी की वैल्यू प्रिंट करा लीजिए, print F sum of two numbers is percent D लिख लीजिए और सी की वैल्यू प्रिंट करा लीजिए, ठीक है। तो ये फंक्शन हो गया, ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया, ये आपका सेकंड पार्ट हो गया। यानी कि फर्स्ट पार्ट में ऐसा फंक्शन आपने एबीसी नाम का डिफाइन किया जो ना ही कोई आर्गुमेंट ले रहा था और ना ही कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा था, सिंपल सा प्रिंट एफ स्टेटमेंट आपने दे दिया था उसमें। लेकिन जो सेकंड फंक्शन था वो आपकी वैल्यू तो रिटर्न नहीं कर रहा था, इसलिए आपने इसके आगे वॉइड लिख दिया, लेकिन ये दो आर्गुमेंट ले रहा है, ठीक है। आप एक लिख दीजिए, दो लिख दीजिए, तीन आर्गुमेंट ले लीजिए, हमने यहाँ पर दो आर्गुमेंट पास कर दिए और यहाँ पर एक तीसरा वेरिएबल लेके हमने दोनों को ऐड करा के उसको प्रिंट करा दिया उसकी वैल्यू, है ना। अच्छा, अब लास्ट क्या बचता है, तो लास्ट जो बचता है वो मान लीजिए अब आपको क्या करना है, फंक्शन आर्गुमेंट्स भी लेता हो और वैल्यू भी रिटर्न करता हो, ठीक है। तो थर्ड पार्ट में क्या करेंगे कि क्योंकि वैल्यू रिटर्न करा रहा है तो इंटीजर लिख दिया, सपोज इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न कर रहा है, और एक वॉल नाम का फंक्शन बना लिया जो पैरामीटर ले रहा है आपसे I N T int A, एक पैरामीटर ले रहा है, ठीक है। या आप चाहें तो तीन पैरामीटर पास करा लीजिए, int A comma int B comma int C, ठीक है। यहाँ पर हम वॉल्यूम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो तीन पैरामीटर आ रहे हैं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपने लिखा I N T int V O L U M E volume नाम का वेरिएबल ले लिया, ठीक है। और वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या कर लिया, A into V into C कर लिया, ठीक है। और क्या करा, रिटर्न करा दिया क्या, वॉल्यूम, ठीक है। अब अब देखिए इंटीजर टाइप के पैरामीटर थे, ठीक है, तो इंटीजर का मल्टीप्लिकेशन भी इंटीजर ही होगा, तो हमें रिटर्न में इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न कर देगा, और हमने यहाँ पर इंटीजर लिख भी रखा है, ठीक है। तो ये आपके तीन फंक्शन आपके डिफाइन हो गए इस तरीके से, ठीक है। अब कैसे मेन फंक्शन में इसको लिखा जाएगा वो लिख लेते हैं। तो सपोज यहाँ पर हमने क्या करा, V O I D void main कर लिया, ठीक है। अब देखिए पहले फंक्शन में तो हमें कुछ नहीं करना था, तो हमने क्या करा, यहाँ पर क्लियर स्क्रीन लगा लीजिए, ठीक है। तो पहले फंक्शन के लिए तो हमें कुछ नहीं करना है, तो हमने सिंपल सा काम क्या किया, हमने ए बी सी नाम का फंक्शन कॉल करा लिया, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो तो ना तो कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा था और ना ही उसमें कोई पैरामीटर पास करे जा रहे थे। लेकिन दूसरे फंक्शन में एक्स वाई जेड में हमें दो पैरामीटर पास करने पड़ेंगे। अगर हमें दो पैरामीटर पास करने हैं तो वो हमें वेरिएबल डिक्लेयर भी तो करने पड़ेंगे। तो हमने क्या करा, यहाँ पर स्टार्टिंग में, क्योंकि सी में ये रेस्ट्रिक्शन है कि जितने भी आप वेरिएबल्स यूज कर रहे हैं वो वेरिएबल डिक्लेयर होने चाहिए, तो आपने ए कॉमा बी, ठीक है, और तीसरा वेरिएबल सी भी ले लीजिए क्योंकि सी की भी जरूरत पड़ने वाली है आपको, ठीक है। तो ये हो गया। फिर आप यहाँ पर एक मैसेज दीजिए यूजर को, एंटर द वैल्यू ऑफ, एक साथ ही करा लीजिए ए बी एंड सी, है ना, क्योंकि बाद में जरूरत पड़ने वाली है। ये कर लीजिए, सेमी कॉलन लगा दीजिए, ठीक है। अब स्कैन एफ कर लीजिए, percent D percent D percent D, पहला ए के लिए हो जाएगा, दूसरा बी के लिए हो जाएगा, तीसरा सी के लिए हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन वैल्यू आपने इनपुट करा ली, ठीक है। अच्छा, अब अब आप पास कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि अब आप फंक्शन कॉल करा लीजिए एक्स वाई जेड और इसमें पास कर दीजिए ए कॉमा बी, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरत कितनी है, दो वेरिएबल्स की, सेमी कॉलन लगा दीजिए, ये फंक्शन कॉलिंग हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, फिर फिर तीसरे फंक्शन में देखिए क्या हो रहा है। तीसरे फंक्शन में आप तीन पैरामीटर पास तो कर रहे हैं, लेकिन आपको रिटर्न करके कोई वैल्यू भी तो मिल रही है, तो यानी कि यहाँ पर आपको एक वेरिएबल और लेना पड़ेगा। सपोज कुछ भी ले लीजिए, बी नाम ले लीजिए, ठीक है, वॉल्यूम के लिए हो जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, जब तीसरा फंक्शन कॉल कराएंगे तो v is equals to कर लीजिए, ताकि जो रिटर्न होके आए वैल्यू वो इसमें स्टोर हो जाए। फिर फंक्शन का नाम था वॉल और इसमें पास कर दीजिए a comma b comma c, ठीक है, क्योंकि देखिए एक्स वाई जेड और A B C function, A B C function की क्या बात कहें, वो तो ना ही कोई आर्गुमेंट ले रहा था ना ही कोई वैल्यू रिटर्न कर रहा था। लेकिन एक्स वाई जेड में क्या था कि वैल्यू तो नहीं रिटर्न कर रहा था लेकिन दो पैरामीटर ले रहा था। लेकिन जो तीसरा फंक्शन आपने डिफाइन किया है उसमें पैरामीटर भी पास किए जा रहे हैं, आर्गुमेंट पास किए जा रहे हैं और वो वैल्यू भी रिटर्न कर रहा है। तो इसके लिए आपको एक एक्स्ट्रा वेरिएबल लेना पड़ा ताकि वो रिटर्न करके जो वैल्यू आए वो आप इसमें स्टोर करा सकें, या फिर आप डायरेक्ट प्रिंट भी करा सकते थे। ठीक है, दोनों ही ऑप्शन है। अगर आप वेरिएबल नहीं लेना चाहते हैं तो आप प्रिंट में ही कॉल करा लें। अच्छा, तो अब यहाँ पर रिटर्न करके एबीसी जो आपने पैरामीटर पास किए हैं वो इस वाले ए बी सी के लिए काम करेंगे। ठीक है, देखिए ये ए बी सी और वो ए बी सी डिफरेंट हैं, ये इसके लिए लोकल है, ये इसके लिए लोकल है। ठीक है, आप डिफरेंट वेरिएबल नेम का भी यूज़ कर सकते थे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। फिर अब बी की वैल्यू यहाँ पर रिटर्न होके आ गई होगी, इसको प्रिंट करा लीजिए, वॉल्यूम इज परसेंट डी और यहाँ पर बी की वैल्यू प्रिंट करा लीजिए। यहाँ पर गेट सी एच लिख लीजिए और यहाँ पर मेन फंक्शन बंद कर दीजिए। ठीक है, अगर आप ये चीज़ बी ना वेरिएबल लिया होता तो आप चाहते तो volume B O L A comma B comma C इसके पास लिख सकते थे, तो वो रिटर्न करके प्रिंट करा देता। ठीक है, आई थिंक आपको सारी स्टेप्स क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thank you.